Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. तो all the class 12 students and मेरे प्यारे प्यारे इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स, ठीक है। तो आज इंग्लिश का चैप्टर Deep Water के इंपॉर्टेंट NCERT question को हम प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। NCERT question इस Deep Water chapter के तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर तुमने ये क्वेश्चन कर लिए तो आपके चैप्टर से रिलेटेड समझो कि बहुत सारे क्वेश्चन प्रिपेयर हो जाएंगे अगर आपने इन क्वेश्चन को आंसर करना सीख लिया, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डायरेक्टली NCERT में गिवन है। तो मैं आपको बता रही हूँ कैसे आपको इन क्वेश्चन को आंसर करना है, कैसे आंसर्स को फॉर्म करना है, और मीन वाइल चैप्टर का भी रिवीजन होता रहेगा। So let us start the NCERT most important question of chapter Deep Water, ठीक है। और जल्दी से सबसे पहले मुझे Deep Water chapter के जो ऑथर है उनका नाम बताओ कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलो भैया शुरू करते हैं हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को। पहला क्वेश्चन है, what is the misadventure that William Douglas speaks about. कौन से मिस एडवेंचर, कौन सी बड़ी बुरी दास्तान की बात कर रहे हैं, परेशानी वाली, अ, एक, अ, कहानी, घटना बताई है हमें विलियम डगलस जी ने, ये बताओ। तो आपको तो पता है ना क्या हुआ था। एक बार विलियम डगलस जी का मन करा, वो 11-12 ईयर्स के थे, ठीक है, उनका मन करा अरे मेरे को स्विमिंग करनी सीखनी है, और उनके घर के पास में एक रिवर भी थी, याकिमा रिवर, बट उन्होंने सुना हुआ था अपनी मम्मी से कि भैया याकिमा रिवर बड़ी ट्रेचरस, बड़ी ज़्यादा डरावनी है, इसमें तो बड़े सारे लोग डूब डूब के निकल लेते हैं, तो इसलिए भैया इस रिवर में तो मैं नहीं सीखूंगा, एक स्विमिंग सेंटर है मेरे यहाँ पे YMCA pool करके, वहाँ जाके वो अपना एडमिशन करा लेते स्विमिंग सीखने के लिए। वो वहाँ जाते हैं एक दिन, ठीक है। अब जब वो जाते हैं वहाँ तो वो ना थोड़े पतले से हैं, ठीक है, स्किनी से हैं, ठीक है, और उन्हें जब वो गए तो थोड़ा शायद जल्दी चले गए होंगे, स्विमिंग पूल बिल्कुल खाली पड़ा, कोई भी नहीं था, खाली वो अकेले बैठे हुए थे, उन्हें स्विमिंग आती नहीं थी अभी, तो इसलिए वो डरते हैं, सोचते हैं अभी अभी नहीं जाऊंगा पूल में, पहले 3-4 लोग आ जाए तब जाके मैं स्विमिंग पूल में एंट्री मारूंगा, पता चले डूब रहा हूँ तो कोई बचाए तो। तो वो आराम से पूल के साइड में जाके बैठ जाते हैं और वेट कर रहे होते हैं कि लोग आएंगे तब मैं स्विमिंग पूल में जाऊँगा। और जैसे ही वो वहाँ बैठ के आराम कर रहे होते हैं, बैठे होते हैं आराम से स्विमिंग पूल में, तो वो जो है स्विमिंग पूल के पास में एक लड़का आता है, बुली, ठीक है, बुली आता है। बुली कौन होता है? जो दूसरे इंसान को तंग करता है। जैसे जियान बहुत नोबिता को तंग करता रहता है ना, तो जियान को आप काइंड ऑफ बुली कह सकते हो कि वो नोबिता को बुली करते हैं, ठीक है। वैसे ही एक बुली आता है। बुली मतलब कि जो दूसरे को बेफालतू में जाके पंगे लेना और उनको नुकसान पहुंचाना, उन्हें तंग करना, ऐसा इंसान जिन्हें खुशी मिलती है दूसरों को तंग करके, बुली, ठीक है। एक बुली आता है, एक लड़का होता है, 18 ईयर्स का अराउंड होगा, काफ़ी यूँ हेल्दी सा, ठीक है, मसलकुलर बिल्कुल। वो क्या करता है, हमारे नरेटर को, डगलस जी को उठाता है और बोलता है स्किनी, मतलब स्किनी मतलब पतलू से थे वो, उनको उठा के पूल में फेंक देते हैं, ठीक है। अब उस बुली को नहीं पता था कि डगलस जी को स्विमिंग नहीं आती है, और डगलस जी के पूल में गिरते ही you know वो उनके लिए कितनी भयानक सीन था कि उन्हें स्विमिंग आती नहीं थी और वो बार बार डूब रहे थे, कैसे वो जंप्स करने की कितने अटैम्प्ट्स उन्होंने करे, एंड फाइनली उनको तो बचा लिया जाता है, उनको कोई स्विमिंग पूल में से बाहर निकाल देता है। उन्हें वो नहीं याद, बट उन्होंने कैसे पूरे चैप्टर में हमें समझाया कि कैसे उन्होंने कितने फ्रैंटिक एफर्ट्स करे थे पानी से बाहर आने के लिए, ठीक है। तो चलो जो है एक बार इसकी, अ, लाइंस को पढ़ लेते हैं, कैसे आप मेंशन करोगे। तो यहाँ आंसर देख लो आप। Once when the author's age was 11, he went to the YMCA swimming pool. He was sitting on the edge of the pool when a strong young man whose age was around 18 picked him and tossed him into the pool, उठा के पूल में फेंक देता है। He was frightened as he could have drowned in the water, उन्हें बहुत डर लगा था क्योंकि वो उस पानी में डूब सकते थे। He considered this incident as a misadventure happened to him, और इस इंसिडेंट को वो क्या कहते हैं, ये मेरी लाइफ का क्या है, एक मिस एडवेंचर है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को आप ऐसे आंसर कर सकते हो, कर सकते हो।
भी ऐसे आंसर हम।
William Douglas the narrator recounts a terrifying childhood experience. वो मिस एडवेंचर किसे कह रहे हैं, उनके टेरिफाइंग चाइल्डहुड एक्सपीरियंस को, when he came face to face with death, जब उनका सामना हुआ था मौत से। He was only 10 or 11 years old. He was tossed into a 9 feet deep swimming pool at YMCA by a big boy, या फिर आप लिख सकते हो by a bully, just for sake of fooling or fun. And this account he has provided in this chapter. Done. तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे। What were the series of emotion and fears that Douglas experienced when he was thrown into the pool? What plans did he make to come to the surface? तो कैसे इमोशंस उन्होंने फील करे थे एंड कैसे गाइस उन्होंने बार-बार, आपको याद होगा वो जंप्स, अ, उन्होंने जो है अपने दिमाग में स्ट्रैटेजी लगाई कि मैं जैसे, अ, एक शैम्पेन के ऊपर कॉक लगी होती है वो जैसे जैसे, अ, ऊपर आती है जंप करके, वैसे ही मैं भी जैसे ही पूल की जो टाइल्स को टच करूँगा तो जंप करके ऊपर आऊँगा। बट जब वो नीचे तक पहुँचते तो ऐसा हो नहीं पाता, उनके ऐसा लगता है उनकी बॉडी में जान ही नहीं है, ठीक है। तो वो पूरी स्ट्रैटेजी जो उन्होंने लगाई थी, जो उनको फीलिंग्स हो रही थी उस समय पे, what ever he was feeling, सब समझाते हैं। तो Douglas was very afraid when he was thrown into the pool, वो बहुत डर जाते हैं। He was a beginner, उन्हें बिगनर थे, उन्हें थोड़ी थोड़ी स्विमिंग आती थी, बट डगलस ने अपना जो है ना कूल नहीं खोया, वो बिल्कुल हार नहीं मानते हैं, क्योंकि ऐसे अगर कोई डूबने, डूबने वाली वो सिचुएशन में थे तो ऐसे नहीं डरते मुझे बिल्कुल स्विमिंग नहीं आती मैं क्या करूँगा, नहीं, वो अपनी तरफ से अपनी एक स्ट्रैटेजी ज़रूर बनाते हैं, वो एक कोशिश ज़रूर करते हैं। वो प्लान करते हैं कि जैसे ही मैं सबसे बॉटम पे पहुंचूंगा मैं फोर्स लगा के मैं एक कॉक की तरह, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, जैसे उन्होंने बताया था, मैं ऊपर टॉप, अ, जो है पूल के फिर, अ, ऊपर आ जाऊंगा और फिर जो है आगे तक चला जाऊंगा एज तक। उन्होंने ये अपने दिमाग में प्लान बनाया। He thought once he came to the surface he would pedal to the edge of the pool. सोचते हैं जैसे वो कॉक ऊपर आती है ना शैम्पेन की, खोल देते हैं जब, वैसे ही मैं जैसे ही पूल में नीचे पहुंचूंगा मैं ऐसे एग्जर्ट, अ, करूंगा फोर्स टाइल्स पे और उछल के ऊपर आऊँगा पूल के और फिर ऐसे एज से वहाँ पहुंच जाऊंगा स्विमिंग पूल के किनारे पे।
He could not
Unfortunately pop out of the water like a cork, क्योंकि उन्हें लगा था कि वो जो शैम्पेन की बॉटल के ऊपर कॉर्क लगी होती है उसकी तरफ मैं भी ऐसी जो है ना उछल के पानी में से वापस ऊपर आ जाऊंगा, अ, जंप मार के, बट वो नहीं हो पाता है, अ, पॉसिबल नहीं हो पाता, practically it was not possible उस समय पे। His legs fail to support him, उस समय उनकी लेग्स उन्हें सपोर्ट नहीं कर रही थी, उन्हें बहुत डर लगता है। Terror gripped him with water all around him, एक तो पूरे स-, उनके आसपास में पानी था, येलो से कलर का उन्हें पानी दिख रहा था और उनको बहुत डर लगने लग गया, उनको अपनी धड़कनें सुनाई दे रही थी कान में बहुत ज़ोर ज़ोर की। It seem that water around him was still and no amount of effort helped him. उन्हें ऐसा लगता है कि मेरे पास का पानी बिल्कुल रुक गया है और कोई मेरी एफर्ट हेल्प नहीं कर रहे मुझे बाहर आने में। Suddenly he felt tender arms around him and he was rescued. And last but not the least, तुम्हें याद होगा क्या होता है, सडनली उन्हें ऐसा लगता है वो कि जैसे उनको किसी ने ऐसे वो टेंडर आर्म्स ने उन्हें जो है ग्रैब कर लिया, एकदम से वो अनकॉन्शियस हो रहे होते हैं। बेसिकली वो सारे एफर्ट्स करना एट द एंड छोड़ देते हैं, वो ऐसे ही अनकॉन्शियस हो रहे थे, वो बेहोश हो रहे होते हैं, उन्होंने अपनी तरफ से कोई फोर्स एक्सर्ट करनी बंद कर दी थी। तब एकदम से जो है उनकी जब आँख खुलती है तो वो पूल के साइड में थे, वॉमिटिंग कर रहे थे, उन्हें किसी ने बचा लिया तो और वो बोली आके क्या कहते हैं, अरे मुझे तो ऐसे मैं मजाक कर रहा था, इफ़ यू रिमेंबर। तो ये question, how did this experience affect him, इस एक्सपीरियंस ने उनकी लाइफ को कैसे इफेक्ट करा?
है नेक्स्ट रहा
तो सबसे पहले गाइस उनको बहुत शौक लग गया था, बहुत ही डरावना, उनको बार बार डर लगता रहता था वो सब सोच सोच के। तो this experience revived his aversion to water, उनका एवर्जन जो उनका डर था पानी को लेकर वो और ज़्यादा इंक्रीज हो गया था इस इंसिडेंट के बाद। He shook and cried we when he lay on his bed, जब वो अपने बेड पे बैठे होते थे तो वो कई बार रो जाते थे एकदम से उस भयानक से सीन को याद करके, ठीक है। He couldn't eat that night, उस रात जिस दिन उनके साथ ये इंसिडेंट हुआ था वो तो कुछ खाना भी नहीं खा पाए थे और बहुत दिनों तक उन्हें बार बार डर लगता रहता था, वो सब सीन उन्हें याद आते रहते थे। The slightest exertion upsetted him, कोई भी एक्सर्शन उन पे होता था तो वो अपसेट हो जाते थे और उनको ना वुबली लगता था नीज में, जो उनके घुटने हैं वहाँ पे उन्हें कुछ अजीब सी टिंगलिंग्स होती थी, सेंसेशंस होती थी, वुबली लगना, समझ सकते हो ना, उन्हें बहुत डर लगता था जैसे वो उस इंसिडेंट को याद करते थे या कोई परेशान होते थे थोड़े से भी। And sick to his stomach, और अपने स्टमक में भी उन्हें सिक फीलिंग होती थी जब वो उस इंसिडेंट के बारे में सोचते थे। He never wanted to go back to pool, he feared water and avoided it where he could. और उसके बाद उनकी लाइफ में क्या होने लगा, उन्हें पानी से बहुत डर लगने लगा और वो जहाँ पे भी पानी होता था वहाँ जाने से डरते थे, ठीक है। बट इवन दो लास्ट में वो एफर्ट करते कि नहीं मुझे ये पानी के डर को जो है बाहर निकालना है, क्योंकि वो मेरे लाइफ में जो मैं एडवेंचर स्पोर्ट्स कर सकता हूँ, जो मैं इंजॉय कर सकता हूँ लाइफ को, वो मैं नहीं कर पा रहा हूँ इस डर की वजह से। तो वो माउंटेन ड्यू पीते हैं, नहीं माउंटेन ड्यू नहीं पीते, वो एक इंस्ट्रक्टर हायर करके स्विमिंग करना अच्छे से सीख लेते हैं। Why was Douglas determined to get over his fear of water? तो क्यों उन्हें करना था, ठीक है भैया मत जाओ पानी में, क्या दिक्कत है, नहीं उन्हें बहुत डिटरमाइंड थे वो कि मैं ये फियर ऑफ वाटर को ओवरकम करूँगा। क्यों थे गाइस? क्योंकि उन्हें लाइफ में उन्हें ये कैनोइंग करने का, यानी कि वो पानी में बोट ले जाके चलाने का, स्विमिंग करने का लेक में, यानी कि लेक में डुबकी मार के स्विमिंग करने का, उन्हें ये सब चीज़ में जो है इंटरेस्ट था, वो करना चाहते थे, बट पानी के डर की वजह से नहीं कर पा रहे थे, तो इसलिए वो स्विमिंग इंस्ट्रक्टर हायर करते हैं और स्विमिंग करनी सीखते हैं। तो his fear of water ruined his fishing trips. अब फिशिंग ट्रिप्स उनके रुइन हो गई थी। वो कैनोइंग का जो है, कैनोइंग एक बोट होती है छोटी सी, उसको लेके पानी में चलाने जाने से डरते थे, बोटिंग करने, स्विमिंग करने, वो डरने लग गए थे। Douglas used every way he knew to overcome his fear. उन्होंने काफ़ी कोशिश करी फियर को ओवरकम करने की, बट नहीं हो पा रहा था।
क्या करते हैं, ठीक है।
वो एक इंस्ट्रक्टर हायर करते हैं। He was very determined to get away with this fear, तो he was very determined to get an instructor and learn swimming to get over the fear of water. तो इसलिए वो एक इंस्ट्रक्टर हायर करके स्विमिंग सीखते हैं। Next question, how did instructor build a swimmer out of Douglas step by step? कैसे इंस्ट्रक्टर जी ने अपना जो टास्क था इसे अच्छे से परफॉर्म करा और डगलस जी को एक स्विमर बना दिया। तो instructor built a swimmer Out of Douglas piece by piece या स्टेप बाय स्टेप लिख सकते हो। उन्होंने पॉइंट बाय पॉइंट करके जो है डगलस को एक बेहतरीन स्विमर बना दिया। जैसे कि एग्जाम से पहले जब आप पढ़ते हो तो मैं हमेशा आपको क्या कहती हूँ कि गाइस आप अपना अच्छा सा प्लान बनाइए और स्टेप बाय स्टेप धीरे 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 करके अपने शॉर्ट टर्म गोल्स बना बना के जो है अपने पूरे सिलेबस को कंप्लीट करो, 99% भी कराना। वैसे ही डगलस के इंस्ट्रक्टर ने स्टेप बाय स्टेप डगलस को ट्रेनिंग दी और उनको एक बेहतरीन स्विमर बना दिया। For 3 months he held him high on a rope attach to his belt. 3 महीने तक वो अपने से एक रोप बांध लेते थे एक डगलस से, जिससे कि अगर डगलस डूब रहे हो तो वो उसे बचा लें, और उसको जो है एक्सरसाइज करवाते थे। He went back and forth across the pool.
उनकी लेग्स उसके
उन्हें कहते थे कि वो पूल में प्रैक्टिस करे लेग्स को जो है फोर्थ एंड बैक करने की। Panic seize the author every time. हमारे जो ऑथर थे डगलस, उन्हें काफ़ी डर लगता था हमेशा जब वो पानी में जाते थे। The instructor taught Douglas to put his face under water and exhale and to raise his nose and inhale. तो वो Douglas had to kick with his legs for many weeks till these relax.
then पानी
फिर वो उनको कहते थे लेग्स को पानी में ऐसे यूँ किक करो सो that जो है तुम्हें प्रैक्टिस हो। After 7 months the instructor told him to swim the length of the pool. और फिर 7 महीने बाद जाके इंस्ट्रक्टर कहते हैं कि तुम पूल में जो है स्विमिंग करके मुझे दिखाओ, और इससे जो है उन्होंने स्टेप बाय स्टेप डगलस को एक स्विमर बना दिया। How did Douglas make sure that he conquered the old terror? अब फाइनली डगलस जी कैसे फुल प्रूफ कर लेते कि अब मुझे पानी से डर लगना बंद हो गया, तो वो चेक करने, अपने आप को टेस्ट करने जाते हैं। चलो देखते हैं। After the instructor completed his training, जब इंस्ट्रक्टर ने ट्रेनिंग कंप्लीट कर ली, Douglas wanted to cross check. उन्हें क्रॉस चेक करना था कि क्या अब मुझे डर तो नहीं लगता ना पानी से, इसीलिए वो क्या करते हैं अपने उस ओल्ड टेरर को जड़ से ख़त्म करने के लिए ही tried swimming all alone the pool. वो अकेले पूल में स्विमिंग करने की ट्राई करते हैं। उस समय उनको बस एक थोड़ा सा, अ, टेरर आता है, बट वो उसको टैकल कर लेते हैं, बट तब भी वो सेटिस्फाइड फुली नहीं होते हैं। तो डगलस कहाँ जाते हैं, लेक वेंटवर्थ पे, और वहाँ पे स्विमिंग करते हैं और वहाँ पे अपने सारे स्ट्रोक्स को प्रैक्टिस करते हैं। And only once he felt the old terror return when he puts his face under the water. और वहाँ पे वेंटवर्थ पे जाते हैं तो थोड़ा सा टेरर उनका गाइस तब वापस आता है जब वो उस वाटर में जाते हैं, हल्का सा उन्हें लगता है कि उन्हें डर लगता है।
जब वो लेक
तो उस समय पे डगलस बहुत डिटरमाइंड थे, वो बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि उन्हें थोड़ा सा भी फियर जो वाटर का उनके अंदर रहे। तो वो क्या करते हैं, he went west and camped beside the warm lake. तो फिर वो वार्म लेक के पास में जाके कैंपिंग करते हैं और फिर पूरे लेक का एक, एक तरीके से आप कह सकते हो स्विमिंग करके उसके शोर तक जाते हैं। एक लेक का जो दूसरा किनारा होता है वहाँ तक स्विमिंग करके जाते हैं और फिर उस किनारे पे जो है कि वेंट देयर एंड वहाँ पे वो चिल्ला के कहते हैं क्या कि अब उनका डर जो है वो ख़त्म हो चुका है। उन्हें बहुत खुशी होती है जब वो फाइनली पूरे लेक को जो है स्विम अक्रॉस करके उसके किनारे तक पहुंच जाते हैं। Douglas did not want the slightest traces of fear to remain, so he went west and camp beside the warm lake. At the end वो वार्म लेक के पास कैंप करते हैं, वो उस वार्म लेक में डाइव करते हैं एंड ओनली जब वो उसको अक्रॉस यानी कि ये, अ, लेक है उसके किनारे तक पहुंच जाते हैं और उस किनारे पे बहुत जॉय के साथ, बहुत एंथुसियाज्म के साथ वो चिल्लाते हैं और वो बहुत खुश होते हैं। वो चिल्लाए क्यों थे? Because he was very happy, he was shouting in his happiness कि अब उनका जो वो फोबिया था पानी का वो एंड हो चुका है।
Question चल
How does Douglas make clear to the readers the sense of panic that grippled him As he almost drowned. कैसे वो हमें समझाते हैं जो जो चीज़ों को उन्होंने फेस करा। तो डगलस देखो एक तरीके से हमें उन्होंने एक चैप्टर में जो उनका नियर डेथ एक्सपीरियंस था बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा। आपको खुद से लग रहा होगा इंसान आपको डूबता हुआ दिखाई दे रहा होगा जैसे जैसे जब जब मैंने आपको ये चैप्टर एक्सप्लेन करा या आप पढ़ते होगे। तो Douglas take us through the near death experience at YMCA pool, detailing every little aspect associated with. एक एक एस्पेक्ट उन्होंने बताया कि मुझे पानी का रंग कैसा लग रहा था, मुझे कैसे, अ, अपनी धड़कनें सुनाई दे रही थी कान में, जो कुछ भी उन्होंने फील करा उन्होंने सब बताया।
बताया।
Minutes of his emotional and mental physical struggle, सब चीज़ें देखो उन्होंने अच्छे से हमारे को जो है इस चैप्टर में एक्सप्लेन करी। The first person narration of the incident helps us to associate with this experience more deeply. साथ ही के साथ जैसा उन्होंने नरेशन करा वो फर्स्ट पर्सन था, तो इसलिए हम चैप्टर से ज़्यादा कनेक्ट हो पाए। Though he did not lose his wits initially, he panicked when his strategy didn't work. आपको याद होगा जब उनकी स्ट्रैटेजी जंप करके ऊपर वानी सक्सेसफुल नहीं होती तो वो थोड़ा सा पैनिक करते हैं। His feeling of suffocation, fear, losing hold on senses, सब चीज़ों को रीडर्स ने भी एक्सपीरियंस करा, यानी कि आपने और मैंने भी पढ़ते हुए हमें लग रहा था, दिख रहा था हाँ कोई इंसान डूब रहा है। His eyes couldn't see beyond the dirty yellow water. जब उन्होंने कहा मुझे येलो वाटर के अलावा कुछ नहीं दिख रहा था, अभी मैं आपको कह रही हूँ तो आपको विजुअल्स आ रहे होंगे कि कैसे डगलस को वहाँ पूल के अंदर लग रहा होगा। His voice did not assist him, वो चिल्ला रहे थे बट आवाज़ उनकी जो है, अ, बिल्कुल बोल ही नहीं पा रहे थे वो कुछ। His nose and mouth could not manage to take water to the lungs, और उनको सांस नहीं आ रही थी। एवरीथिंग उन्होंने इतने अच्छे से समझाया, तभी जो है गाइस हम कह सकते हैं कि उन्होंने हमें माइन्यूट डिटेल्स भी प्रोवाइड करी। तो यहाँ से आप ये आंसर को चेक कर सकते हो। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट आंसर पे। How did Douglas overcome his fear of water. तो ऐसा क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। अब ये क्वेश्चन को आप रीड कर लो अच्छे से, पूरे चैप्टर का एक तरीके से रिवीजन हो जाएगा कि कैसे उन्होंने अपना इंस्ट्रक्टर का जो है हायर करा, उसके बाद उन्होंने कैसे स्टेप बाय स्टेप अपनी स्विमिंग को जो है स्ट्रॉन्ग करा था।
गाइस
तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का पूरा स्टेप बाय स्टेप बता रखा है कैसे डगलस ने अपने फियर को ओवरकम करा। तो सबसे पहले फियर क्यों स्टार्ट हुआ था डगलस का, उस एक्सीडेंट की वजह से जो उनके साथ हुआ था वाई एम सी ए पूल पे। फिर एक बारी अक्टूबर की बात होती है जब डगलस डिसाइड करते कि नहीं मुझे इस फियर को ओवरकम करना है, और वो अपने लिए एक इंस्ट्रक्टर को, स्विमिंग इंस्ट्रक्टर को हायर करते हैं। फाइव डेज वीक में वो उन्हें प्रैक्टिस कराता था। सबसे पहले आपको याद होगा कि उन्हें अक्रॉस बांध ली थी और उससे वो डगलस को प्रैक्टिस कराते थे, ठीक है, एक रोप बांध ली थी जिससे डगलस डूब ना जाए। उसके बाद उन्होंने क्या डगलस को प्रैक्टिस कराया था, एक्सहेल इनहेल वाली प्रैक्टिस उन्होंने डगलस को कराई पानी में, एंड स्टेप बाय स्टेप उन्होंने डगलस को एक क्या बनाया, एक स्विमर बनाया। आप रीड करते जाओ, ठीक है। The instructor, uh, also taught Douglas to exhale under water and inhale by rising nose from water. सब कुछ उन्होंने स्टेप बाय स्टेप डगलस को सिखाया। उन्होंने डगलस को कहा कि अपने पैर को पानी में किक करो सो that वो जो है फ्रीली मूव कर पाए अपने पैरों को पानी में। अक्टूबर से अप्रैल तक उन्होंने डगलस को एक परफेक्ट स्विमर बना दिया था, बट तब भी डगलस को ऐसा यकीन नहीं होता था, तो इसलिए उन्होंने जो है अपने आप को काफ़ी बार टेस्ट करा। जुलाई तक तो वो पूल में ही, अप्रैल में उनको सिखा दी थी स्विमिंग करनी इंस्ट्रक्टर ने, उसके बाद जुलाई से अप्रैल तक तो वो स्विमिंग पूल में ही बार बार अपने आप को टेस्ट करते रहते थे जुलाई तक।
तब भी वो सेटिस्फाइड नहीं थे, तो वो लेक वेंटवर्थ पे जाते हैं। लेक वेंटवर्थ पे जब वो गए थे स्विम करने के लिए तो वहाँ थोड़ा सा डर के ट्रेसेस उन्हें वापस आते हैं, तो उन्हें लगता है नहीं मुझे थोड़ा सा भी डर नहीं चाहिए अपनी लाइफ में इस पानी का। तो वो फाइनल अटेम्प्ट करते हैं, वार्म लेक के पास जाके कैंप लगाते हैं, वार्म लेक में डुबकी मारते किनारे पे बाहर निकलते हैं और तब डर के आगे जीत, माउंटेन ड्यू पी के जैसे वो है माउंट एवरेस्ट चढ़ जाते हैं, वैसे हमारे डगलस जी ने पूरा अपना स्विमिंग का लेसन लेके चार पांच बार खुद को जो है टेस्ट करके उन्होंने अपने पानी के जो डर था उस पर जीत हासिल कर ली थी। तो इस तरीके से आप आंसर मेंशन कर देना। And with this we will move to the next question. Why does Douglas as an adult recount a childhood experience of terror and his conquering of it? What larger meaning does he drew from this experience? क्यों डगलस ने हमें अपना ये बचपन का एक्सपीरियंस बताया और क्यों हमें ये भी समझाया कैसे उन्होंने उसे ओवरकम करा? तो एक बहुत डीप मीनिंग है इस Deep Water चैप्टर में। देखो, the experience of terror was a handicap Douglas suffered from during his childhood. उन्हें आपको याद होगा जब वो और छोटे थे ना, तो अपने पापा के साथ गए थे एक बीच पे, तब से उन्हें थोड़ा थोड़ा डर था पानी का, और उसके बाद और ज़्यादा वो हो जाता है जब वो वाला इंसिडेंट होता है बुली वाला। बट वो बहुत डिटरमाइंड थे उसको ओवरकम करने के लिए, और उन्होंने हमें ये सीख दी है कि जो हमारा डर होता है उसे हम ओवरकम कर सकते हैं अपनी डिटर्मिनेशन के साथ, अपने will power के साथ, और जो है हमें अपने डरों को जो है बाहर निकालना पड़ेगा अगर हमें अपनी पर्सनैलिटी को जो है डेवलप करना है, अगर हमें अपनी लाइफ को फुली एंजॉय करना है तो इन चीज़ों से हमें ओवरकम होना पड़ेगा। He drew larger meaning from this experience. तो वो क्या बताते हैं हमारे को, in death there is peace. एक और चीज़ उन्होंने हमें ये समझाई थी कि जब उन्होंने ही वॉज बिकमिंग अनकॉन्शियस, आपको याद होगा जब वो पूल में बेहोश हो रहे थे तो उन्होंने कहा कि मुझे बहुत रेस्ट मिल रहा था। तो उस चीज़ से उन्होंने बताया that death में एक पीस होता है। वो आपको सीन याद होगा कैसे वो कह रहे थे कि अब मैं कोई एफर्ट नहीं कर रहा था, मुझे ऐसे लग रहा था मैं टेंडर आर्म्स में हूँ, ठीक है। There is terror only in the fear of death. ये चीज़ भी उन्होंने समझाई कि टेरर किस में है, डर किस में है, फियर ऑफ डेथ में है, डेथ तो पीसफुल होती है। ये चीज़ उन्होंने हमें इस चैप्टर में समझाई। He had experience both the sensation of dying, उन्होंने बिल्कुल ही नियर डेथ एक्सपीरियंस था उनका, और कैसे वो उस फियर को ओवरकम करेंगे, दोनों चीज़ उन्होंने हमें इस चैप्टर में समझाई। So the will to live somehow grew in intensity. तो उनकी वो जो विल थी ना जीने की और फियर को ओवरकम करने की, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। इसीलिए जो हमारे डगलस जी है, फाइनली आपने देखा कि कैसे वो लेक में पूरा अपना स्विम करके उसके किनारे तक पहुंच जाते हैं और वहाँ पे जो है वो जो है फाइनली अपने फियर को कॉन्कर कर लेते हैं, ठीक है।
क्वेश्चन है आपके।
आपकी NCERT का all we have to fear is fear itself, यानी कि डर से ही हमें डर लगता है, अगर हम डर को ओवरकम कर ले तो डर के आगे जीत है। आपकी लाइफ में क्या ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ है, है तो अपने हमारे साथ शेयर करिए। तो ये तो टेक्निकली आपको आंसर खुद आंसर करना चाहिए। अगर आपकी लाइफ में ऐसा कुछ है, आपको किसी चीज़ से डर लगता हो और आपने क्या स्ट्रैटेजी अपनाई थी उसको ओवरकम करने के लिए, एक ऐसा सा आंसर सोचो, ठीक है। और with this I am ending this video. Bye bye, take care, best of luck. यहाँ हमने इंपॉर्टेंट NCERT क्वेश्चन प्रैक्टिस करें। आपने देखा NCERT के इस चैप्टर के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहीं से बहुत सारे क्वेश्चन बन के आ सकते हैं। कैसे इंस्ट्रक्टर ने डगलस को स्विमिंग सिखाई, कैसे डगलस बार बार खुद को चेक करने के लिए, वो एक्सपीरियंस बताना है क्या हुआ था डगलस के साथ में, उनको फेंक दिया गया था पानी में, क्यों वो उन हमें एक्सपीरियंस अपना बता रहे थे, वो हमें सीख देना चाह रहे थे कि हमें भी डिटरमाइंड होना चाहिए, चैलेंजेस को ओवरकम कर लेना चाहिए। डीपर मीनिंग उन्होंने इस चैप्टर में समझाया क्या कि there is peace in death और डर के आगे जीत है। ये चीज़ उन्होंने हमें समझाई क्या, that there is fear in terror, terror से ही हमें डर लगता है, अगर हम टेरर को ओवरकम कर ले तो we will be winner winner. ठीक है, तो now I am ending this video. अगर आपको CLASS 12 की इंग्लिश के सभी चैप्टर्स पढ़ने हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने हैं, प्लेलिस्ट गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, you can go and study. और मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।